प्रिय दोस्तों, नमस्कार। आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Gh कहाँ silent hota hai। अभी तक के वीडियो में हमने एल, बी, एफ आदि अल्फ़ाबेट को silent नियम पढ़े हैं। अब हम Gh को भी पढ़ेंगे। जिस प्रकार एल, के आदि अल्फ़ाबेट silent होते थे, ठीक उसी प्रकार Gh भी silent hota hai, परंतु इसके नियम भी हमें समझ में आने चाहिए, जो कि इस वीडियो में इसके नियम समझाए गए हैं। चलें इसके नियम समझते हैं। Gh कहाँ silent hota hai? यदि शब्द के अंत में Gh या GHT, यदि किसी शब्द के अंत में Gh या GHT हो तो वहाँ पर Gh silent होगा। एक बार फिर से, शब्द के अंत में Gh या GHT आए तो वहाँ पर Gh silent होगा। उदाहरण के लिए देखिए, किसी शब्द के अंत में Gh या GHT हो तो Gh silent रहता है। किसी शब्द के अंत में Gh या GHT हो तो वहाँ पर Gh को नहीं पढ़ा जाएगा, क्योंकि Gh वहाँ पर silent होगा। उदाहरण के लिए आपके सामने है E I G H T। यहाँ पर शब्द के अंत में GHT है, तो अगर किसी शब्द के अंत में GHT होगा तो हमें पता है Gh silent होगा। अगर Gh silent है तब हम केवल ई I T को ही पढ़ेंगे और ई I T का उच्चारण होगा एट, अर्थात आठ। Gh को नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि Gh यहाँ पर silent है। ठीक उसी प्रकार दूसरा है, शब्द के अंत में GHT है तो हमें पता है Gh silent होगा, अर्थात Gh को नहीं पढ़ा जाएगा। तब हम एच I T को पढ़ेंगे, जिसका अर्थ होता है हाइट। हाइट का अर्थ है ऊंचा या लंबाई। तीसरा, यहाँ पर शब्द के अंत में Gh टी है तो Gh को नहीं पढ़ा जाएगा क्योंकि Gh silent है। तब हम केवल एफ I T को पढ़ेंगे और जिसका उच्चारण होता है फाइट, फाइट, और इसका अर्थ है युद्ध। इस वीडियो में इतना ही। Thank you, have a nice day.